दो बहर का वक्त था लगभग ढ़ाई बज रहे थे दो दो सड़क किनारे खड़े होकर बाते कर रहे थे सड़कों पर वाहनों की आवाजाही काफी कम थी अचानक दोनों की नजर पड़ी सफेद और नीले रंकीस रोडवेस बस पर जो तेजी से उनकी ओर बढ़ रही थी बस की रफ्तार काफी तेज थी और दोनों को फॉरन समझ में आ गया कि अगर यहां से नहीं हटे तो बेकाबू बस उन्हें रौंद कर निकल जाएगी देखिए ये दोनों शक्स कैसे चंद सकंड के फासले से बाल बाल बचे जैसे मौत दोनों को छू कर निकल गई या यूँ कहें कि दोनों ने मौत को चक्मा दे दिया सडक किनारे रखे स्टॉल और बोर्ड को टक्कर मार कर गिराते हुए बस आगे बढ़ गई पास की दुकान में लगे सी सी टीवी कैमरे में ये दिल दहला देने वाली घटना कैद हो गई ये वीडियो हर्याणा के रेवाडी जिले का बताया जा रहा है हर्याणा रोडवेस की ये बस जो ड्राइवर चला रहा था वो शराब के नशे में चूर था ये घटना 18 मार्च की है जिस दिन दुल हिंडी का त्योहार मनाया जा रहा था और इस वजह से सडकों पर उतनी भीड़ भाड नहीं थी वरना और भी कई लोगों की जान पर बनाती बताया जा रहा है कि आगे जाकर ये बस एक बिजली के पोल से टकराई और रुग गई लोगों की मांग है कि रोडवेज करमचारियों और इस ड्राइवर के खिलाफ लापरवाही के लिए सख्त कारवाई की जाने चाहिए कि लोगों की आगे लोगों की जाने चाहिए